मैं डॉक्टर ग्यान नातिवारि सहाचार MTV सुध्याले नोड़ा उत्रप्रदेश आज आप से विज्ञान में संप्रत्य मांचित्रण के प्रयोग की चर्चा करूंगा मैं इस बात में विश्वास रखता हूँ कि विज्ञान सिक्षा को बहुत ही ध्यान देना होता है कि वो कैसे नवाचार करे और विभिन नवीन विधियों का प्रयोग इस प्रकार करे कि उसका विद्यार्थी एक ऐसे विद्यार्थी के रूप में विक्सित हो जो विज्ञान मालचित्रण क्या है संप्रत्य मालचित्रण की क्या गद्विधियां है और संप्रत्य मालचित्रण का क्या अर्थ है और कैसे इसका प्रियोग किया जा सकता है वास्तों में संप्रत्य मांचित्रण विभिन वज्ञानिक संकलपनाओं को समझने में बहुत सहायक होता है एक ऐसी विधी है जिस विधी का प्रियोग विज्ञान में बहुत होता है और इससे हम विज्ञान के जो संप्रत्य हैं उनको आसानी से समझा सकते हैं संप्रत्य और संप्रत्य मांचित्रन आपस में संबंधित है। संप्रत्य मांचित्रन संप्रत्य का एक मांचित्र है। जिसके माध्यम से हम विज्ञान के जो विभिन तत्य हैं, उनको विद्यार्थियों से आसानी से समझा सकते हैं। समप्रत्य क्या है इस बारे में हम चर्चा करेंगे, समप्रत्य ज्यान की प्राथ्म की काई है। ज्ञान की विभिन इकाया हो सकती है और इसके प्रात्मिक इकाय संप्रत्या है या विभिन विशिष्टाओं का सामानी करण है उधारन के लिए वल, उर्जा, वास्पी करण यह सभी विज्ञान का संप्रत्या है जिनका मध्यन करते हैं हमें एक उधारन से इसको समझ सकते है जैसे हम जल की बात करें तो जल एक संप्रत्या है जल के कुछ विशिशताएं हैं जो होती हैं और जिसके आधार पे हम उनको एक स्ट्रेडी में रखते हैं जिसका नाम हमने जल रखा ऐसी दूसरी किसी भी वस्तु या ऐसे किसी दूसरे विचार जो की इससे मिलता जुलता है वो एक भिन्न संप्रत्या होगा ना की जल उदारन के लिए अगर हम तेल की बात करें तो वो जल से भिन्न होगा तेल भी और जल भी दोनों की जो अवस्ता है वो एक जैसी होती है लेकिन दोनों का रूप रंग उसके प्रकृति भिन्न होती है हर एक भिन्न प्रकृति के आधार पे हम जब कुछ उदारन लेते हैं और उनका एक स्त्रेडी बनाते हैं और उस स्त्रेडी का नामकरण करते हैं तो उसे हम संप्रत्य करते हैं, कहते हैं विज्ञान में बहुत से संप्रत्य हैं जिनका हमें अध्यैन करना होता है और इनका अध्यापन और अध्यैन करने के लिए संप्रत्य मान्चित्रadaki एक बहुत ही अच्छा माध्यम है हम्ने यह पाया कि क्रात्यविक अस्तर पर कुल नौ वैज्ञानिक संप्रत्य हैं, जिन से वैज्ञान का प्रादुर्भाव विद्यार्थियों में होता है और वैज्ञान दिश्कोंड विक्सित होते हैं कौन-कौन से वो संप्रत्य हैं जिनका हम अध्यान वैज्ञान के अंतरगत करते हैं वो नौ प्रथम संप्रत्या है संगठन वास्तों में विज्ञान में हम बहुत सारी जो वैज्ञानिक संकलपनाएं हैं उनको संगठित करते हैं उनको क्रमबद और व्यवस्थित रूप में प्रस्तुत करते हैं एक विज्ञान का विद्यार्थी इस चमता को विक्षित कर लेता है कि वो विभिन संकलपनाओं को विभिन कदिविधियों को क्रमबद और विवस्तित रूप में अध्यन करे दूसरा कारण एंग प्रभाव हम एक विज्ञान के विद्यार्थी और विज्ञान के सिक्षक के रूप में ये जानने का प्रयास करते हैं कि जो कुछ भी हमें दिख रहा है उसके पीछे का कारण क्या है क्योंकि कारण और प्रभाव आपस में अंतर संबंधित होते हैं एक विज्ञान का विद्यार्थी जब यह जानने का प्रयास करता है कि उस गतिविधी के पीछे क्या कारण है और उसके प्रभाव को समझने का प्रयास करता है तो वो सच्चे अर्थों में विज्ञान का विद्यार्थी बन जाता है उदारन के लिए यदि बारिस हो रही ही है तो बारिस का जो संप्रत्या है उसके पीछे कौन से कारण है वास्पी करण है या और संगनन है क्या वैज्ञानिक प्रत्य जुड़े हुए हैं जिसका प्रभाव बारिस के रुप में हमें दिखाई पड़ता है ये कारण एंग प्रभाव का संप्रत्य है तीसरा है तंत्र जिसे हम अंग्रेजी में सिस्टम कहते हैं विज्ञान में हम इस बात का ध्यान रखते हैं कि कोई जो तंत्र है वो उसमें कौन-कौन से अंग है उदाहण के लिए अदा, प्रदा और प्रक्रिया ये तीन अंग होते हैं हर एक गतिविधी के पहले कुछ सामगरी होती है और फिर हम वो क्रिया कलाब करते हैं तत्पस्चात हमें कुछ परड़ाम प्राप्त होते हैं ये एक तंत्र है जिसका दिन हम विज्ञान विद्यार्थी के रूप में करते हैं चोथा जो संप्रत्य है विज्ञान और जो की प्रात्मिक अस्तर पर बहुत महत्रपूर्ण है वो है प्रतिमान या मॉडल्स हम एक सिक्षा के रूप में जब भी कोई विज्ञान का जो भी जिस प्रत्य के ग्यान दे रहे होते हैं उसको समझाने के लिए हम विभिन प्रतिमानों का प्योग करते हैं विभिन मॉडल्स का प्योग करते हैं उधारण के लिए यदि हम बताना चाहते हैं कि जल चक्र क्या है और यह बताना चाहते हैं कि जो वर्सा में जल आता है उसको हम कैसे कैसे इकठा कर सकते हैं कैसा उसक अंगे को समझाते हुए चाहे तैने की बात हो उनको समझाते हुए अगर वह पौधा दुखा है फोधा बहुत अर्वा प्रतिमां धार्ट्र Sun वह पौधा यह आध्य को सब्रकार को सब्लबत करते हुं आ ध्यान में रखते हुए हम उसको विज्ञान की जानकारी देते हैं विज्ञान के संप्रतियों को समझाते हैं हर एक जो भी वस्तु होती है उसके पीछे उसकी संगरचना क्या है और उसका कार क्या है यह भी विज्ञानिक संप्रत्य है जैसे हम प्राद्मी कस्तर के विद्या हैं हर एक अंग की एक संग्रशना है और उस संग्रशना का क्या प्रारूप है वह हम विद्यार्थियों को समझा सकते हैं चित्रों के माध्यम से साथ में ही उस जो संगरशना है उसका कार है क्या है अगर हमारी आख नेत्र है उनकी संगरशना हमें पता है तो उस जो नेत्र है उसका कार है क्या है हमारी जो कान है उसका कार है क्या है हमारा जो हाथ है उसका कार है क्या है तो इसी प्रकार से विभिन जो हमारे चाहें शरीर हो या कोई वस्तु हो विज्ञान के जो विभिन संबंधित गतिविदियां, विभिन संबंधित विचार, विभिन संबंधित वस्तु में हैं, उन सब की संगर्शना और उनके कारे के बारे में हम इसमें अध्यन करते हैं। फिर हम बात करते हैं, जो सात्वा संप्रत्या है, जिसका अध्यनावस्यक होता है, वो है परिवर्तन, क्योंकि हर एक जो संप्रत्या है, हर एक जो विज्ञानिक संप्रत्या है, उसमें बदलाव होता रहता है, उदाहरन के लिए अलग-अलग जो व्यत्ति हैं, वो अलग-अ वह जुन है वह अलग विज्यानिक की विद्जारती में उनकी ह से रूप में आप Grandpa बताने के लिए उताराई होते हैं और हम बात करते हैं चर्की या वैरियेशन की जिस तरह से बदलाव होते हैं उनकी भी अध्यान और अध्यापन वैग्यानिक संप्रत्य के रूप में होता है और एक जो नौवा वैग्यानिक संप्रत्य है जो बहुत महत वोड़ हम उसकी चर्चा वस्व करेंगे वह विविद द् हहिता है वह आपस में कैसे अक दूसरे के लिए सहायक होती है और कैसे कि तंतर को बनाती है जिससे एक जो वस्तु है, एक जो एक जुकाई है कैसे जुड़ी होई है और कैसे आपस नौ वैज्यानिक संप्रत्या हैं उनका अध्यापन करेंगे और इस बात का प्रयास करेंगे कि उनमें ये सारी चीजें विक्षित हों एक और बात मैं कहना चाहूंगा कि यह जो भी आपने चितर देखा वो भी प्रकार का संप्रत्य मान-चित्रन था अब बात उड़ती है कि संप्रत्य मान-चित्रन क्या है संप्रत्य का 500 संकलपना है वो आप समझ गए संप्रत्य मान-चित्रन के हम बात करेंगे एक सिछ्षा शास्त्री हुए हैं आसुबेल और उन्होंने एक सिध्धान दिया जिसको हम कहते हैं अर्थपूर्ण-अधिकम सिध्धांत मीनिंग संप्रत्यमांचित्रण की जो विधी है उसका आधार है और संप्रत्यमांचित्रण का जो पून विकास है को जोसेप ड.नौवक ने 1960 में किया था ये जो विचार है वो इतना महत्यपूर्ण है और बाद में इतना अधिक प्रयोग किया गया कि जो भी विज्ञान के सिक्षक थे उन सभी ने प्रयास किया कि हम इसका प्रयोग करें और मैं आपसे भी चाहूंगा कि एक विज्ञान के सिक्षक के रूप में प्रयास करें कि आप अपने विभिन जो वैग्यानिक संप्रत्य हैं उनको संप्रत्य मान-चित्रन के माध्यम से पढ़ाएं अब इसको पढ़ाने का उद्देश से क्या है और हम ये क्यों करते हैं इस बात को समझने क्या हो सकता है वास्तों में हमारा जो मस्तिस्क है वो बोली जाने वारे सूचनाओं के तुलना में जो सूचनाओं चित्र के माध्यम से मिलती हैं जो हम देखते हैं वो उसके माध्यम से हम ज्यादा अधिक आसानी से समझ पाते हैं तो इसका प्रात्मिक उद्दे से यह है कि मस्तिस्क और उस तक पहुँचने वारी जो सूचनाएं हैं, उसको हम अर्थपूर्ण तरीके से पहुचाएं, क्योंकि सूचनाओं का जो चित्री निरूपण है, उससे मस्तिस्क को वो सूचनाएं समझने में आसानी होती है, एक सि अर्थिविधी हो, कोई मौडल हो, या कोई चित्री निरूपण हो, तो निश्चित रूप से उसका प्रभाव मस्तिस्क पर अधिक पढ़ता है, इसकी तुलनाव में हम कि हम सिर्फ उनसे बातचीत करें, तो इसलिए संप्रत्य माद चित्रण का मुख्य उद्देश यह है कि हम जो शिच्छन अधिकम प्रकिरिया है, उसको कैसे अर्थपूर्ण बनाएं, कैसे उनको सरल बनाएं, और कैसे उन तक सूचनाय पहुंचाना अधिक संभव हो पाएगा, और हमारा जो अधिकम उद्देश है वो पूरा हो पाएगा. अब संप्रत्य मांचित्रण का अर्थ क्या है? बहुत सारे संप्रत्य हैं जिनका हम अध्यन करना है और एक वास्तविक्ता है कि हर संप्रत्य दूसरे संप्रत्य से जुड़ा हुआ है. तो ये जो संप्रत्य मांचित्रण है वो विभिन संप्रत्यों के मध्य पाए जाने वाले संबंध का चित्री निरूपन है अलग-अलग संप्रत्यों को अगर हम आपस में संबंधित करने का प्रयास करें तो देखेंगे कि उनमें एक सह संबंध है और उस संबंद का जब हम निरूपन करते हैं वही संप्रत्य माचित्रण है तो वास्तों में यह एक तकनीक है जिसमें हम सूचनाओं और विचारों को अर्थपूर्ण तरीके से संगठित करते हैं तो संप्रत्य माचित्रण का अर्थ आप समझ गया होंगे इसके दो प्रमुक भाग होते हैं यह जानना बहुत आश्यक है एक तो नोड या बॉक्स जिसे हम एक गोलाकरती या अंडाकरती बनाएंगे और उस आकरती को हम नोड या बॉक्स अंग्रेजी में कहते हैं और यह जो आकरती होती है इसमें हम विभिन संप्रत्यों को निरिपूत करते हैं हर एक आकरती चाहें वो गोलाकार हो चाहें वो अंडाकार हो चाहें वो चोकोर हो चाहें वर्ग के रूप में हो हम किसी भी रूप में आकृती बना सकते हैं उसका चित्र बना सकते हैं और उसके अंदर हम उस संप्रत्य को लिखते हैं उसको निरिपूत करते हैं जिसके बारे में हम चर्चा करना चाहते हैं और इसी प्रकार से जितने भी संप्रत्य हैं वो हम सब एक साथ रखते हैं और या चोकुराकृति या नूड या बॉक्स है उस वो विभिन्य संप्रतियों को निरूपित करता है अब एक इसके चरण क्या है हम कौन-कौन से इसमें चरण होंगे जिसका हम प्रयोग करेंगे और उसके माध्यम से हम संप्रत्य मांचितर कर पाएंगे एक विज्ञान सिक्ष में सब्लु imagine करना चाहते हैं उधारन के लिए अगर आप बात करें कि जल कि विभिन्य वस्ताइं में अगर आप चर्छा करना चाहते हैं तो जल है वास्प है या वास्था है यह जो है यह वास्थाहें उनकर अलग-लग पहच्छान करलेंगे कि कौन सी ़िसस संप्रत्य में जिनको हम आपास में जोड़ कर और समझाएंगे दूसरा इन संप्रत्यों को क्रम बद रुप में व्यवस्तित करना ऐसा नहीं है कि आप कहीं भी किसी संप्रत्य को रख देंगे हर संप्रत्य को इक निश्चित G ai Records आप उनको विवस्थित करेंगे, हर एक बॉक्स, चाहे वो गोलाकार हो, चाहे अंडाकार हो, चाहे वो चोकुर आकरती का हो, उसमें संप्रत्यों को लिखना होता है, और फिर जिस क्रम में हमने उन संप्रत्यों के विवस्थित किया है, उस क्रम में उनमें हम तीर की आकरती क एक सरलेखा बनाते हैं और उस संबंध को निरुपीत करते हैं यह जो रेखाएं हैं यह बताती हैं कि एक संप्रत्य से दूसरे संप्रत्य का संबंध क्या है और हर एक रेखा पर एक सब्द या लगवाक या लिख देते हैं जिसे यह पता लगे कि जो दो संप्रत्य हैं उनके चर्जा किया आप से कि पानी के जो विभिन रूप होते हैं उनकी आवस्थाय क्या होती हैं उनका एक हमने एक आपके पुष्टकों में भी इस तरह के संप्रत्य माजित बनों होंगे आप इस संप्रत्य माजित को देखें और समझें कि कैसे आपने संप्रत्य निर्मार किया ताकि विद्यार्थी को ये संप्रत्य समझ में आ जाए मैं बात करता हूँ पानी की पानी के आगे एक तीर लगा हुआ है जहां पे दूसा संप्रत्य है अडूओं तीसा संप्रत्य लिखा है परमाडू चौसा संप्रत्य लिखा है गर्म उर्जा पांचवा संप्रत्य लिख बश्राइन इसे आवस्टाइं निचे अस्तर पर में अवस्थाय लिखा हुई है बीच में सबसे निचले अस्तर पे बर्प और भाब है तो आप विज्ञान शिक्षिक रूप में यह आवस्चा है कि आप इस तरह से इसको करमबद करें आप यह भी देखिए कि पानी और अन यह तीर बताता है कि पानी अड़ों से बना हुआ है, तो हमने एक जो संप्रत्य है वहाँ पे पानी लिखा, दूसरे इंड़ों से लिखा, और बीच में तीर लगया और उस पर लिखा, बना होता है, इसी तरह से अड़ों जो है वो परमाणूं से बने होते हैं, तो उसके लि अपनी विभिन अवस्थाएं बदलती है इसलिए हमने गर्म उर्जा से एक तीर का निसान अवस्थाएं तक लगा इस चेतर को आप पुना देखेंगे तो समझ में आएगा कि यह किस तरह से जुड़ा हुआ है अब यह जो अवस्थाएं हैं आपको पता है कि जल की तीर अव तहाँ इसी तरह से जो द्रब्य है उसका उदार्ण पाने श्वयंग है तो यह समप्रत्य मान्य-चित्र का उदारन है में अगर आपको इकि doin जो प्रत्य होते हैं उनके से आप आसानी से अपने प्रत्य को विद्यार्थियों तक पहुचा सकते हैं एक और उदारण से हम लेकर समझने की कोशिस करते हैं जो भी वायु मंडल है उस वायु मंडल में विभिन्य प्रकार के भोगता होते हैं आप इस चित्र को देखिए और इस चित्र में आप देख स होते हैं कि सूरे से जोई अइसार जीव जनतू होते हैं वे इंसे और उनसे पर दित्य थिर इस है जो की मान सहरी होता है अब यह जो है हरे पौधे का जो विकास है वायुमंडल और मिट्टी और जो अब घटक है उन पर निर्फर करता है और यह सारी चीजें आपस में अंतरसंबंद देता है तो यह भी एक उदारण है जिसके माध्यम से हम समझ सकते हैं कि संप्रत्य का मा अब आसानी से इस तरह के sjट्र आपके पुस्तकम में उप्लप्द होगा नहीं तो आपकी आपकी जित्मेदारी बनती है कि किसी भी संप्रत्य को समझाने के लिए संप्रत्य मास्ट्रतिंगा प्रयोग करें और यह जो मांचित्र है यह मास्जित उनको विद्यार्थियों को किसी भी तथ्य आसानी से संझाने सायख होता है और इसमें समय की पच्चत होती हैं साथ ही साथ इसके माधियम से आप बहतर तरीके से चीजों को समझा सकते हैं, जो तीर के निसान होते हैं, जो चौकोर, गोलाकार या अंडाकार जो आकृतियां होती हैं, जिसमें संप्रत्या लिखे होते हैं, तो वो सभी जो है, वो स्वैंग में ही अपने आपको व्याख्या कर देते हैं, विद्यारति देख क ही समझ जाता है कि इन जो संप्रत्या हैं इनके बीच में क्या संबंद हैं यह चीजें मस्तिस्क में गहराई तक पहुंच जाती हैं क्योंकि इसमें बहुत कुछ समझाने के लिए आवसकता नहीं होती और एक सिक्षा के रूप में भी आप आसानी से अपनी बात समझा सकते है आप चाहे तो एक और उद्राण हैं यह इक उद्राण है कि कैसे जो पानी है वह भाब बंता है और पुन संगनित होकर जो है जल बनता है और इस तरह से आप संप्रत्य निर्मान के इस प्रक्रिया को संप्रत्य पांचित्रण के समझाज़ हैं तो आज हमने जो भी जर्चाएं की उसमें एक चीज समझ में आपको आ जाएगी कि कि आप कभी इस बात का ध्यान रखेंगे कि विग्यान Songs cannot have this mu 99 अए बशर चाता और वा नसुजाँ का उद्देश का अवभीरतिन के और उब अब सोचने की तरीके में वजला करना भी है तो जब भी हम कोई भी कोई भी संफ्रत्य जो स्मझाते हैं उसके लिए शमयोग करें का प्रेयोग करता है अपनी योजना में उन सभी नोप्रकार के जो संप्रत्य हैं उनका प्रस्तिकर्ण अत्यनतावस्यक है और हम जब भी योजनाय बनाते हैं तो यह धान रखें कि यह सारी चीज़ां उसमें कराएं साथ ही साथ हमने संप्रत्य की संकल्पना को भी समझा यह समझा कि जो बहुत सारे उसकी प्रकार हैं उनके उधान भी हमने लिए मैंने जलकाय को उधारन लिया बल और कारे उर्जा यह सारे संप्रत्य के उधारन हैं साथ में हमने यह भी समझा कि किस प्रकार विभिन संप्रत को समझाने के लिए हम संप्रत्य मानचित्रण का प्रियोग कर सकते हैं संप्रत्य मानचित्रण एक चित्रीन रूपन है जो कि हमें इस बात के लिए सहायता करता है कि विद्यारती के मस्तिष्क में वह संप्रत्य आसानी से बैठ जाए और उस वह उसका प्रियोग कर सके इसके देखा कि किस प्रकार से जो उद्बातक है और प्रतम उभोगता दुतिव भोगता कैसे आपस में सहसंबन्दित होते हैं और हमने जल चक्रके भी उधारन से संप्रत्य माँचित्रण को समझा आसा है कि आप पुरी तरह से इस जो संप्रत्य की संकलपना है उसको समझ गये हों और मैं यह उम्मीद करता हूं कि आप अपने चिक्षण कारे के दोरान इस प्रकार के संप्रत्य मांचित्र बनाएंगे और विद्यार्थियों पर इसका प्रियोक करेंगे धन्यवाद